नमस्कार किसान भाइयों, मैं महिपाल सिंह आपका एक बार फिर स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल mstechnicalkheti में। भाइयों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और पास वाली घंटी को भी दबा दें ताकि हमारे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्राप्त हो। भाइयों, मैं आशा करता हूं कि आपका परिवार सकुशल होगा और आप भी कुशल मंगल में होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 1509 धान की नर्सरी कैसे डालें तथा उसमें लगने वाले रोगों के लिए बीज को कैसे उपचारित करें। किसान भाइयों, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि जो हमारी 1509 की वैरायटी होती है उसमें सबसे ज़्यादा बकानी रोग लगता है, जिससे कुछ पौधे सामान्य पौधों से लंबे हो जाते हैं और वह गलकर सूख जाते हैं। उसी को बकानी रोग कहते हैं किसान भाइयों। इस स्थिति में भाइयों, यदि आप 1509 की नर्सरी डालते हैं और उस समय आप यदि कुछ बातों का ध्यान रखते हैं तो आपको इस इस रोगों से मुक्ति मिल सकती है, अर्थात आपकी फसल को इस रोगों से बचाया जा सकता है। किसान भाइयों, जब आप 1509 का बीज खरीदते हैं तो आप ये देख लें कि बीज स्वस्थ और साफ़ होना चाहिए और उस बीज को लाकर आप जब नर्सरी के लिए तैयार करते हैं तो आप लगभग चार घंटे के लिए उस बीज को पानी में भिगो दें या पानी के अंदर डाल दें और चार घंटे के लिए बाहर रहने दें। उसके बाद आप उस बीज को निकाल कर लगभग बीस मिनट के लिए छोड़ दें। बीस मिनट बीस मिनट के लिए किसान भाई इसलिए छोड़ें ताकि उसका पानी निकल जाए या वो वह पूरी तरीके से निचोड़ जाए। उसके बाद आपको बीज को उपचारित करना है। उपचारित करने के लिए आप किसी अच्छी कंपनी का कोई भी फंगिसाइड ले सकते हैं, जैसे कार्बेंडाजिम प्लस मैनकोजेब, टेबुकोनाजोल आदि। इसके लिए इसे लेकर आप किसान भाइयों, जो आपका कार्बेंडाजिम प्लस मैनकोजेब है, एक किलो में तीन ग्राम के हिसाब से ले सकते हैं और आपको बीज जो आपने रखा है उस पर आप इसे डालकर और धानों को अच्छी तरीके से मिक्स कर दें और उसे धानों पर पूरी तरीके से चिपका दें। किसान भाइयों, जब आप नर्सरी के लिए ज़मीन तैयार करते हैं तो उसमें आप सड़ी गोबर की खाद ज़रूर डाल दें ताकि जिससे नर्सरी अपनी जल्दी तैयार हो जाए और पौधे अच्छे विकसित हो। और दूसरा किसान भाइयों, जब आप नर्सरी बोते समय जब आप उसमें जो पटेला फेरते हैं या गहन फेरते हैं, उसके बाद आपको उसमें एम पी बखेर देना है किसान भाइयों। एक एकड़ धानों के लिए आपको लगभग छः किलो के हिसाब से एम पी डाल देना है किसान भाइयों और अच्छी तरीके से ज़मीन को में बीज को बखेर देना है किसान भाइयों। और जहाँ तक हो सके किसान भाइयों, जो आपकी 1509 की वैरायटी है उसे आप 25 दिन की ही पौध आप उसे की रोपाई कर दें, अर्थात अब आप उसकी जो पौध है जब आपकी 25 दिन की हो जाए तो आप उसे अपने खेत में लगा दें किसान भाइयों, या ट्रांसप्लांट कर दें किसान भाइयों। इससे फ़ायदा यह होगा किसान भाइयों कि आपके जो पौधे हैं वो अच्छी ग्रोथ करेंगे और जो आपकी किलरिंग होगी, ट्रिलिंग, वो भी अच्छी हो जाएगी किसान भाइयों और आपकी पैदावार भी उत्तम होगी किसान भाइयों। यदि किसान भाइयों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें किसान भाइयों। Thank you for watching my video.